हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 24 मार्च 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ कॉपी को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे भारत के इतिहास में अब तक की सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट हुआ है 400 बिलियन डॉलर किसी भी फाइनेंशियल ईयर के अंदर, यानी एनुअल टारगेट जो था कि देश में 400 बिलियन का एक तरीके से एक्सपोर्ट करना है, उसको हमने सात आठ दिन पहले ही अचीव कर लिया। ये हमारे लिए एक्स्ट्राऑर्डिनरी अचीवमेंट है। लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद भी कुछ प्रॉब्लम्स है, उसको पढ़ेंगे। और एक्सपोर्ट जब हम करते हैं इसके क्या बेनिफिट होते हैं और इस एक्सपोर्ट के क्या मतलब है उसके बारे में भी पढ़ेंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कंग्रेचुलेट किया फार्मर्स को, वीवर्स को और micro small and medium enterprises को कि ये जो अचीवमेंट है ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। भारत का जो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट है या व्यापार जो है वो 400 बिलियन डॉलर इंक्रीज हुआ और 9 दिन पहले हमने ये टारगेट को हासिल कर लिया है। लेकिन इन सब चीज़ों के बीच भी जो प्रॉब्लम क्या है कि हमारा जो ट्रेड है वो अभी भी नेगेटिव है। ट्रेड नेगेटिव होने का क्या मतलब होता है कि एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के बीच में जो गैप होता है कि अभी भी हम इंपोर्ट बहुत ज़्यादा ज़्यादा चीज़ करते हैं और इंपोर्ट में डेफिनेट सी बात है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो या अगर आप देखेंगे गोल्ड हो, अगर आप चाइना से मेडिकल इक्विपमेंट की बात करते हैं तो इंजीनियरिंग जो सामान आता है या सेमीकंडक्टर हो सकती है या जो रॉ मटेरियल चाहिए फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स के लिए जिसको एपीआई करके बोलते हैं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, इस तरह की चीज़ें हम इंपोर्ट करते हैं। तो अभी भी और जो नेगेटिव ट्रेड बैलेंस आप देखते हैं चाइना के साथ हमारा बहुत ज़्यादा नेगेटिव ट्रेड बैलेंस है, क्योंकि 125 बिलियन डॉलर का ट्रेड मान लेते होता है चाइना और इंडिया के बीच में। इसमें से 97 बिलियन से ज़्यादा का हम लोग इंपोर्ट करते हैं। और अगर आप देखेंगे भारत एक्सपोर्ट बहुत कम करता है, तो 97 और उसके बाद अगर आप इसमें 27 28 के आसपास माइनस करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा गैप इंडिया और चाइना के बीच में ट्रेड बैलेंस में आपको देखने को मिलेंगे। खैर, इन सब के बीच में अच्छी न्यूज़ क्या है कि एग्रीकल्चर में बूस्ट हुआ, चाहे वो राइस हो, चाहे वो बासमती हो या नॉन बासमती हो, ये एक अच्छी न्यूज़ हमें देखने को मिलती है। भारत ने 400 बिलियन डॉलर का एक जो टारगेट सेट किया था 2021-22 में, उसको हासिल कर लिया है और ये पहली बार ऐसी चीज़ें हुई है। इनके अलावा हम जो एक्सपोर्ट करते हैं उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे इंजीनियरिंग प्रोडक्ट हो सकते हैं, अप्रेल एंड गारमेंट, यानी जो एक तरीके से कपड़े होते हैं उसको हम ट्रांसफ़र करते हैं या एक तरीके से एक्सपोर्ट करते हैं। जेम्स एंड ज्वेलरी है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड हुई। और इसके अलावा ये इम्पोर्टेंट इसलिए भी था क्योंकि ग्लोबल अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा है, दुनिया में बहुत सारी अनिश्चितताएं हैं, क्या होगा क्या नहीं होगा। यूक्रेन क्राइसिस के बाद ये चीज़ें और ज़्यादा आपको देखने को मिलती है। इन सब के बीच में भी भारत की एबिलिटी जो है कि वो अपने एक्सपोर्ट गोल को हासिल कर पाई, तो ये एक माइलस्टोन की तरह इसको कंसिडर किया गया। और आत्मनिर्भर भारत की जर्नी के अंदर ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी अचीवमेंट जो है वो मेंशन किया गया। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि 2018-19 में 331.02 बिलियन डॉलर हमने हासिल किया था जब प्री पेंडेमिक था। सरकार का एस्टिमेशन है कि लगभग 410 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट हम लोग इस साल करेंगे। और इनके अलावा आपको पता होगा भारत के बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर नेगोशिएशन चल रही है, जिसमें यूके है, यूएई है, ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, इवन इजराइल जैसी कंट्रीज़ के साथ भी हमारा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर एक तरीके से डिस्कशन हो रहा है, बातचीत हो रहा है। और अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है, यानी दोनों कंट्रीज़ के बीच में ट्रेड स्मूथ हो जाता है या चीज़ें आसान हो जाती है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में जो ट्रेड एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट है वो भी इम्प्रूवमेंट होगा, और ख़ासकर एक्सपोर्ट इम्प्रूवमेंट होगा तो हमारा जो नेगेटिव ट्रेड बैलेंस है इसको भी कम किया जा सकता है। इनके अलावा एग्रीकल्चर बेस्ड प्रोडक्ट में काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट किया गया, चाहे वो राइस हो, मरीन प्रोडक्ट हो, वीट हो, स्पाइसेस हो, शुगर हो। और माना जाता है कि 2022 में वीट की शॉर्टेज जब होगी, जब यूक्रेन और रशिया के बीच में कन्फ्लिक्ट चल रहा है, दुनिया भर की जो कंट्री है जैसे इजिप्ट, टर्की, ये रशिया से इंपोर्ट करती है गेहूं को, तो भारत एक वीट एक्सपोर्टर की तरह बन सकता है, क्योंकि भारत के पास आधे से ज़्यादा गेहूं जो है वो एडिशनल है, तो हम एक्सपोर्ट इसको कर सकते हैं। इसके अलावा ये मेड इन इंडिया को के पर्सपेक्टिव में भी एक ब्लॉकबस्टर एक अचीवमेंट है, ये हमारे लिए एक तरीके से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर इन्होंने थैंक्स कहा कि ये जिस जिसमें जितने भी एग्रीकल्चर फार्मर्स हैं या फिशरमैन्स हैं जो दिन रात मेहनत करते हैं, उनका भी एक तरीके से इम्पोर्टेंट रोल है। और ये कह सकते हैं कि ओवरऑल टीम इंडिया यानी सब ने मिलजुल कर ये काम किया है और भारत के लिए एक ग्रेट अचीवमेंट है। यानी एक कोऑर्डिनेशन है सरकारों के बीच में, इंडस्ट्रीज़ के बीच में, मिनिस्ट्रीज़ के बीच में, डिप्लोमेट्स के बीच में, और हमारे फार्मर, फिशरमैन जो भी इसके अंदर इन्वॉल्व थे, सब लोगों की समान भागीदारी इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद इस पर्टिकुलर पेज पर यहाँ पर एक छोटी सी न्यूज़ दी गई है। ये न्यूज़ बेसिकली यहाँ पर हालांकि ब्रीफ में बताया गया है और बाद में इसके बारे में डिटेल से डिस्कस किया गया। न्यूज़ क्या वो हम थोड़ा देख लेते हैं। डिजिटल ट्रायल में अनरेवल क्रैश मिस्ट्री। अभी आपने सुना होगा, पढ़ा होगा, चाइना का कोई ईस्टर्न एयरलाइंस का फ्लाइट था मार्च 21, 2022 को ये क्रैश कर गया, जिसमें 132 ऑन बोर्ड जो पैसेंजर थे उनकी डेथ हो गई है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में क्या रिस्पॉन्सिबल था, क्या अल्टीट्यूड में लॉस हुआ था, या आ, माना जाता है कि स्पीड एक तरीके से सडन ड्रॉप हो गई, या एयरक्राफ्ट का सिस्टम के ऊपर कोई डाउट है। इसके अलावा यहाँ पर स्पेकुलेशन ये भी है कि जो पायलट है उन्होंने सुसाइड कर ली। बहुत सारी चीज़ें हैं। इसको डेसिफर करने के लिए, इसके बारे में एनालिसिस करने के लिए डिजिटल फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर रिकॉर्डर्स को एनालिसिस किया जाएगा और कॉकपिट वॉइस रिकॉर्ड को एक तरीके से रिकॉर्डिंग को आइडेंटिफाई करना कि क्या रीज़न था इसके पीछे, उसको लेकर ये टारगेट करता है। एक इंटरव्यू भी दिया गया है इस पर्टिकुलर इशू को लेकर कि डिजिटल ट्रायल में कैसे इम्पैक्ट किया और इस क्रैश के पीछे एक्चुअल में मिस्ट्री क्या है। इसके बाद पेज नंबर फोर पे अगर आप देखेंगे स्टेट्स का जो टॉपिक मेंशन है, need a new reservoir instead of Mullaperiyar dam says Kerala. ये जो डैम है ये कई बार न्यूज़ में रहता है। ये बांध अगर आप देखेंगे और इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, केरला और तमिलनाडु के बॉर्डर पर है, लेकिन केरला के अंदर बेसिकली इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन, तमिलनाडु इसको मॉनिटर करता है। इस डैम को लेकर बहुत सारे इश्यूज़ हैं। इश्यूज़ क्या है, एक तो ये बहुत पुराना है, 126 ईयर ओल्ड हो चुका है। दूसरा, सिक्योरिटी को लेकर इश्यूज रहता है कि इसकी वजह से अगर डैम कहीं ना बाय मिस्टेक लिए कोलैप्स कर गया तो क्या सिक्योरिटी को लेकर थ्रेट ना हो जाए। और तीसरा, वाटर लेवल को लेकर एक तरीके से इश्यूज है दोनों स्टेट के बीच में। तमिलनाडु मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करना चाहता है, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसका इसके अंदर वाटर इतना ना हो कि भाई ये आ, उसको संभाल ना पाए और डैमेज हो जाए और आसपास के एरियाज़ को कहीं ना कहीं नुकसान पहुँचाए। इसको लेकर वेरियस पिटीशन जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग है, डिस्कशन उसके ऊपर हो रहा है। और यहाँ पर ये बात की जा रही है कि केरला ने कहा कि एक इंस्ट्रूमेंट जो होना चाहिए कि सॉरी कोर्ट ने कहा कि इंस्ट्रूमेंट इस तरीके से यूज़ किया जाए, खासकर सिस्मिक वार्निंग सिस्टम को लेकर कि मान लेते अर्थक्वेक आ गया, भूकंप आ गया, कोई इस तरह की चीज़ें हुई जिसकी वजह से पानी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होगा तो एक फ्लड वाला एरिया क्रिएट हो जाएगा और आसपास के एरियाज़ को कहीं ना कहीं ये डैमेज करेगा। इसी तरीके से तमिलनाडु और केरला के इसके अंदर TECHNICAL मेंबर हो और इसको इंश्योर करे कि वाटर की जो लिमिट है, वाटर की जो हाइट है वो इतनी रहे जिसकी वजह से आसपास में या इस तरह की कोई अननेचुरल एक्टिविटीज़ की वजह से उसमें नुकसान न पहुंचे। ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और मैक्सिमम क्रेडिबल अर्थक्वेक फोर्सेस के दौरान ये अपने आप को कैसे प्रेजेंस करता है, कैसे एक्टिवली एक तरीके से फंक्शन करता है, इसको लेकर ध्यान रखना है। इसकी हाइट को लेकर भी, यानी इसमें टोटल पानी की क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, इसको लेकर भी दोनों राज्यों में, केरला और तमिलनाडु में एक तरीके से इश्यूज है। और अगर आपने देखा होगा डैम सेफ्टी करके बिल आया था, उसको लेकर भी तमिलनाडु काफ़ी ज़्यादा विरोध करता है। रीज़न क्या है, तमिलनाडु एक ऐसा राज्य है जिसके दूसरे राज्यों के अंदर डैम्स हैं जिसको मॉनिटर करता है, सुपरविजन करता है। ये अपने आप में तमिलनाडु के पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट है। और तमिलनाडु का ये मानना है कि अगर ये बिल पास हो जाता है या इसको लेकर लागू हो जाता है तो उनके जो राइट्स है वो कहीं ना कहीं छीन ली जाएंगे। ये अलग-अलग इश्यूज आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट का जो पेज है, और ये पेज नंबर 10 और पेज नंबर 11 पर तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक इसमें पढ़ेंगे। पहला, मेकेदातु करके जो वाटर प्रोजेक्ट है कर्नाटका गवर्नमेंट का, इसको लेकर कर्नाटका और तमिलनाडु में, अ, डिबेट क्यों हो रहा है या आर्ग्यूमेंट्स क्यों हो रहे हैं या एक दूसरे के सामने दोनों राज्य क्यों हैं, इसको लेकर पढ़ेंगे। इसके ठीक नीचे एक, अ, स्पेस मिशन है नासा का, आर्टेमिसिस करके, इसके बारे में पढ़ेंगे। और इसके अलावा जो, अ, इसके अगले पेज पे हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे न्यूट्रिशन को लेकर, या स्कूल जो बंद हुए थे उसकी वजह से, अ, न्यूट्रिशन फॉल आउट हुआ, मिड डे मील स्कीम का क्या इंपॉर्टेंट रोल इस पूरे सिनेरियो के अंदर, उसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करेंगे the controversy over the proposed Mekedatu water project, यानी इस वाटर प्रोजेक्ट के बारे में इतनी ज़्यादा कंट्रोवर्सी क्यों है, ये न्यूज़ में क्यों इतना रहता है, और ये ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट जो है ये कन्फ्रंटेशन का सोर्स क्यों बन चुका है दोनों पार्टीज, यानी जो कर्नाटका और तमिलनाडु है। बेसिकली, अ, कर्नाटका का प्लान ये है कि मेकादातु की वजह से या मेकादातु प्रोजेक्ट के थ्रू एक बड़ी क्वांटिटी में पानी जो है वो बेंगलुरु में शिफ्ट किया जाए। बेंगलुरु, अ, जो राजधानी भी है और इम्पोर्टेंट सिटी भी है भारत की, इसमें पानी की जो रिक्वायरमेंट उसको कंप्लीट करने के लिए प्रोजेक्ट है। तमिलनाडु इसका विरोध करता है और कावेरी नदी क्योंकि दोनों राज्य शेयर करते हैं तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये डिस्प्यूट का एक इंटर स्टेट डिस्प्यूट का आपको, अ, नज़रिया इस पूरे सिनेरियो के अंदर देखने को मिलेगा। तमिलनाडु का, अ, या, अ, कर्नाटका का इस पूरी ओप-, इशू को लेकर क्या ओपिनियन है, क्या इश्यूज इसके सामने आ रहे हैं और ये प्रोजेक्ट का मतलब क्या है उसके बारे में पढ़ेंगे। कर्नाटका और तमिलनाडु दोनों इस इशू को लेकर, अ, क्लेम करते रहते हैं। कर्नाटका ये बोल रहा है कि ये इंटरनल इशू है, तमिलनाडु का कोई मतलब नहीं बनता। तमिलनाडु ये बोलता है कि इसकी वजह से कहीं ना कहीं फ्लो जो है कावेरी रिवर का वो डिस्टर्ब होगा। तो तमिलनाडु असेंबली ने रिसेंटली एक रेजोल्यूशन पास किया कि इस प्रोजेक्ट के अगेंस्ट कर्नाटका लेजिस्लेटिव असेंबली भी इसी तरीके का रेजोल्यूशन वहाँ पर पास करने वाली है कि अर्ली इम्प्लीमेंटेशन हो और क्लियरेंस हो। दोनों राज्य इस इशू को लेकर आमने सामने आपको नजर आएगा। मेकादातु एक drinking water cum power generation project है, यानी इसमें ड्रिंकिंग वाटर को भी इम्प्रूवमेंट करना है या फैसिलिटी प्रोवाइड करना है और पावर जनरेशन भी करना है कर्नाटका के अंदर, और कावेरी नदी पर ये लागू होगा। 9000 करोड़ रुपए का एक प्रोजेक्ट है जिसके अंदर कर्नाटका तमिलनाडु बॉर्डर से, अ, यहाँ पर आप देखेंगे बेंगलुरु शहर के अंदर पानी 67.15 थाउजेंड मिलियन क्यूबिक फीट जो वाटर है वो ट्रांसफ़र किया जाएगा कहाँ पर, बेंगलुरु के अंदर। इसीलिए कर्नाटका ये बोल रहा है कि भाई ये प्रोजेक्ट हमारे ज्यूरिडिक्शन के अंदर है, तमिलनाडु की परमिशन लेने की हमें आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पानी एक ऐसा इश्यू है जो सबसे ज़्यादा इमोशनल भी है और इसमें डिस्प्यूट भी बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि साउथ के जो स्टेट है वो एक तरीके से पेनिनसुला इंडिया के अंदर आते हैं और जहाँ पर पानी की शॉर्टेज हो जाती है खासकर गर्मी में, क्योंकि मानसून बेस्ड रिवर है। अगर आप नॉर्थ इंडिया में देखें गंगा, ब्रह्मपुत्रा, इंडस रिवर, ये एक तरीके से हिमालयन रिवर है जिसमें कंटिन्यू फ्लो रहता है पानी का, लेकिन साउथ इंडिया के अंदर ऐसा नहीं है, मानसून पे काफ़ी हद तक डिपेंड करती है और इसीलिए यहाँ पर आपको इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट भी आपको ज़्यादा नज़र आएंगे। इसके अलावा यहाँ पर बात की जा रही है कि मेकादातु जो ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट है अक्रॉस रिवर कावेरी जो प्रपोज किया गया है कर्नाटका के द्वारा, इसको लेकर तमिलनाडु असेंबली ने जो रेजोल्यूशन पास किया, इसी चीज़ के बारे में रिपीट मोड पे बताया गया कि अब तक की स्टोरी ये है। अब बात करते हैं 2023 में कर्नाटका के अंदर चुनाव होने वाले हैं और ये जो इशू है मेकादातु वाला, ये इम्पैक्ट करेगा इलेक्शन के रिजल्ट को लेकर। क्यों करेगा? क्योंकि माना जाता है कि जो पर्टिकुलर एरिया के अंदर इम्पैक्ट हो रहा है ये वहाँ की जो रीजनल पॉलिटिकल पार्टी है जनता दल सेकुलर, उसका एक होल्ड इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर है। तो अब अलग-अलग पार्टी, क्योंकि ये एक ऐसा इशू है जिसमें विरोध नहीं किया जा सकता, तो चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो या जनता दल सेकुलर हो, वो इसमें कहीं ना कहीं उन जो वोटर्स है, जैसे वोकालिगा जो वोटर है, इनको अपनी तरफ कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए कर्नाटका के अंदर कांग्रेस ने एक पदयात्रा भी शुरू करी थी, वो यही चाहते थे कि इमीडिएट बेसिस पर ये एक तरीके से प्रोजेक्ट को लागू किया जाए। तमिलनाडु का कंसर्न ये है कि इसकी वजह से वाटर सप्लाई की वजह से एक इश्यूज क्रिएट होते हैं और इसका फ्लो में कहीं ना कहीं डिस्प्यूट होगा। प्रोजेक्ट बेसिकली है क्या, 1948 का ये मेकादातु जिसका नाम नाम बोला जाता है गोट क्रॉसिंग करके इंडिकेट करता है, और drinking water cum power generation project है कावेरी नदी पर। इस प्रोजेक्ट में जो फाइनल अवार्ड होगा ये कावेरी वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल के थ्रू नोटिफाई किया गया था 2013 में, और उसके बाद दोनों राज्यों को अपने अपने हिस्से का पानी जो है वो डिवाइड कर दिया गया था। अब ये 9000 करोड़ रुपए का जो प्रोजेक्ट है इसमें कर्नाटका ये बोल रहा है कि जब एक तरीके से अवार्ड इसको लेकर आ चुका है, डिसीजन आ चुका है कावेरी वाटर रिवर को लेकर, तब हम इसके अंदर अपने एरिया के अंदर इस तरह के डैम बनाने के लिए एलिजिबल है। और इसको लेकर एक पूरा इशू जो है एक पेंडिंग पड़ा है कहाँ पर, union ministry of environment forest and climate change के अंदर, जिसने ये बताया कि भाई अवार्ड तो तभी आएगा जब एमिकेबल सॉल्यूशन होगा, दोनों के बीच में सॉर्ट आउट चीज़ें हो जाएंगी। तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई है।
ये इंपॉर्टेंट क्यों है कर्नाटका के लिए? कर्नाटका के अंदर बेंगलुरु आप जानते हैं जितनी भी इंपॉर्टेंट सिटी है, मेगा सिटी भारत के अंदर है, Bengaluru one of the famous है क्योंकि आईटी सिटी भी है और सिलिकॉन वैली भी इंडिया की है। आने वाले टाइम में इसकी पॉपुलेशन एस्टिमेटेड है कि 1.3 करोड़ होगी। इस कॉन्टेक्स्ट में 30% अभी डिपेंड करते हैं बोरवेल वाटर पर, तो इस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ के पानी की फैसिलिटी प्रोवाइड करना इस पर्टिकुलर एरिया में ये इम्पोर्टेंट होगी और आने वाले 30 सालों तक इनको ये पानी की सप्लाई होती रहेगी। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे इनका, क्योंकि ये इरिगे सॉरी ड्रिंकिंग वाटर कम, पावर जनरेशन है, तो 400 मेगावाट की पावर भी इसके थ्रू जनरेट की जाएगी ताकि जो कॉस्ट सरकार को लगेगी उसको कहीं ना कहीं फिलअप किया जा सके आने वाले कुछ ही सालों के अंदर। तो इसी चीज़ को लेकर तमिलनाडु थोड़ा नाराज़ है कि भाई कर्नाटका ये बोल रहा है कि हमारे एरियाज़ के अंदर है तो हम इसमें जैसे चाहें अपने यहाँ पर कानून बना सकते हैं। ज़रूरत क्या है, हाइड्रोलॉजिकल हाइड्रोलॉजी बेस्ड स्टडी होनी चाहिए, न कि आप अपना एक लेजिस्लेटिव असेंबली के थ्रू कोई रेजोल्यूशन पास करेंगे। तमिलनाडु विरोध क्यों करता है? तमिलनाडु ये विरोध इसलिए करता है कि एक तो अनकंट्रोल्ड कैचमेंट ये इंडिकेट करेगा, दूसरा जो इसको लेकर तमिलनाडु और कर्ना कर्नाटका के बीच में इस रिवर को लेकर जो जजमेंट आया था या ट्राइब्यूनल का ऑर्डर आया था उसमें इस प्रोजेक्ट के बारे में कहीं पर भी मेंशन नहीं है, तो ये कहीं ना कहीं दोनों के बीच में कंसर्न है। क्या कर्नाटका इस इशू को लेकर नेगोशिएशन करने को तैयार है? इसका आंसर है नहीं। कर्नाटका ने साफ क्लियर कर दिया है कि भाई जब ट्राइब्यूनल ने फाइनल ऑर्डर दे दिया है, वो चाहते हैं इमीडिएट बेसिस पर इसमें पास हो पूरा का पूरा इशू। और कर्नाटका के पॉलिटिकल सर्कल्स में अगर आप देखेंगे, रिसेंट में उनके मिनिस्टर ने भारत के जो एक तरीके से union water resource minister Gajendra Singh Shekhawat इन इनसे मिला मुलाकात करी। नेगोशिएशन को लेकर उन्होंने कहा कि जब फाइनल जजमेंट आ चुका है हम नेगोशिएशन नहीं कर सकते, करेंगे। और दूसरा आ, क्योंकि करना तमिलनाडु इसको लेकर विरोध करता तो उसने सुप्रीम कोर्ट के अंदर कुछ पिटिशन फाइल करी है और जिसको काउंटर पिटिशन किया है किसने, कर्नाटका और भारत सरकार ने। ठीक है, तो ये कुछ इश्यूज आपको देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं सवाल की। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कावेरी को लेकर ही है। आपको मेंशन करना है कि कावेरी रिवर की जो ट्रिब्यूटरीज है लेफ्ट साइड से और राइट साइड से कौन कौन सी है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। ये पहला सवाल आप लोगों के लिए। इसके बाद बात करेंगे इसके ठीक नीचे जो एक और यहाँ पर मेंशन किया गया है आर्टेमिस प्रोग्राम करके नासा का मून मिशन, इसमें क्या विशेष होने वाला है इसके बारे में बात करेंगे। तो आर्टेमिस ये प्रोग्राम जो नासा का है, न्यू मून मिशन करके जो टाइटल दिया गया है, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, तो ये कैसे नेक्स्ट जनरेशन के लिए लूनार एक्सप्लोरेशन में मदद करेगा और इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आर्टेमिस फर्स्ट करके जो एक मिशन होगा नासा का, जिसको स्पेस मिशन बोला गया, स्पेसक्राफ्ट से लॉन्च किया जाएगा एस एल एस यानी स्पेस लॉन्च सिस्टम से। मोस्ट पावरफुल रॉकेट होगा दुनिया के अंदर, जिसकी स्पीड होगी जो सॉरी स्पीड नहीं, जो ट्रैवल करेगा two lakh eighty thousand miles अर्थ से लेकर, और चार से छः वीक्स के अंदर ये कंप्लीट करेगा। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि लूनार ऑपरेशन को लेकर एक मल्टीपर्पज़ ऑब्जेक्टिव के साथ ये जाएगा। और आने वाले टाइम में इनकी प्लानिंग ये है कि इस पूरे इशू में मार्स नहीं, ये बाय मिस्टेकली लिखा है, मून पर ये अपने एस्ट्रोनॉट्स को भेजेंगे और इसको लेकर ये इनके बहुत सारी सॉरी इनकी लर्निंग्स के थ्रू आने वाले टाइम में मार्स पर अपने एस्ट्रोनॉट को भेजेंगे, मून पर भी भेजेंगे, उसको लेकर आइडेंटिफिकेशन करने को लेकर। हालांकि मून पर, चांद पर तो पहले भी जा चुके हैं, लेकिन मार्स पर ये इंपॉर्टेंट होगा कि इस स्टडी के थ्रू हम लोग मून को ऑब्जर्व करेंगे और उसके बाद जो है हमारा जो मिशन होगा कहाँ पर मार्स पर भेजने को, उसको लेकर भी हम लोग इंडिकेट करेंगे, इससे बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे। तो नासा का आर्टेमिस मिशन जो है ये नेक्स्ट जनरेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये माना जाता है कि इसका नेम जो है twin sister of Apollo from Greek mythology इसके ऊपर रखा गया है, जो कि देव एक तरीके से देवी भी मानी जाती है मून को लेकर। इसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर ये बताया गया कि आर्टेमिस फर्स्ट जो है ये नासा का डीप स्पेस एक्सप्लोरेशन सिस्टम है और लॉन्च किया जाएगा एक स्पेसक्राफ्ट के थ्रू 2022 के अंदर ही, और मोस्ट पावरफुल रॉकेट है दुनिया के अंदर जो ट्रेवल करेगा 2,80,000 माइल्स में। ठीक, इसके बाद यहाँ पर ये बताया गया कि इसका एम ये भी है कि इस मिशन के थ्रू आने वाले टाइम में जो मून पर ह्यूमंस को भेजने का प्रोग्राम है नासा का 2024 तक, उसको कंप्लीट किया जा सके और इसके लिए पहली महिला यहाँ पर लैंड करे, first person of colour on the moon यहाँ पर लैंड करे, ये इंपॉर्टेंट है। और इसके साइंटिफिक डिस्कवरी के इकोनॉमिक बेनिफिट भी होंगे जो आने वाले टाइम में यंग जनरेशन को इंस्पायर करेगा इस पूरे स्पेस इंडस्ट्रीज़ के अंदर, क्योंकि ये मिशन केवल नासा का नहीं है, नासा इसमें लीडिंग एजेंट एक स्पेस एजेंसी, बट दूसरी एजेंसी भी जैसे कैनेडियन स्पेस एजेंसी जो है ये एडवांस रोबोटिक इसको प्रोवाइड कर रही है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी जो है वो इंटरनेशनल हैबिटेट और ई स्प्रिट मॉड्यूल जो है इसको प्रोवाइड कर रही है, इसके अलावा डिलीवर कर रही है एडिशनल कम्युनिकेशन कैपेबिलिटीज़ को, ये एक इंपॉर्टेंट है। और Japanese a space exploration agency JAXA जिसको बोलते हैं, ये प्रोवाइड कर रही है habit habitation component and logistic resupply. अब इस मिशन की ट्रेजेक्ट्री के बारे में बताया गया कि कैसे ये ट्रैवल करेगा, क्योंकि ये इंट्रीम क्रायोजेनिक प्रोपल्शन स्टेज के थ्रू जो है वो कहीं ना कहीं डिप्लॉय किया जाएगा। तो इसमें एक लिक्विड स्टेज होगी, लिक्विड हाइड्रोजन होगा और उसके बेस पर प्रोपल्शन सिस्टम होगा जो ओरियन को एक थ्रस्ट प्रोवाइड करेगा जो अर्थ की ऑर्बिट से ट्रैवल करेगा टुवर्ड्स द मून, राइट। और इसमें अलग-अलग एक तरीके से बताया गया कैसे ग्रेविटी सिस्टम फंक्शन करेगा और कैसे ये ओवरऑल एक सिस्टम को एनालिसिस करेगा। मेन मकसद क्या है? मेन मकसद है मून को ऑब्जर्व करना। इसका एम यहाँ पर आप देखेंगे, इस एक्सरसाइज का मेन एम है डेटा कलेक्ट करना मिशन कंट्रोल के पर्सपेक्टिव से, और आने वाले टाइम में इस डेटा के थ्रू अगले जो फ्यूचर मिशन होगा उसको कंप्लीट कर पाए। और जैसे ये वापस आ जाएगा तो जैसे रिटर्न हो जाएगा अर्थ पर, इसका जो मेन टारगेट है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इसके थ्रू आने वाले टाइम में इस लर्निंग्स के थ्रू मून के बारे में ऑब्जर्व करना, और जो फ्यूचर मिशन होंगे ह्यूमन एक्सप्लोरेशन के पर्सपेक्टिव में, सोलर सिस्टम में, उसको उसके पर्सपेक्टिव में एक फाउंडेशन की तरह ये काम करेगा। ठीक है, इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर 11 पर the nutrition fall out of school closure करके। The nutrition fall out of school closure, Covid nineteen के बाद यहाँ पर बात, बात की जा रही है कि बच्चे जो स्कूल में पढ़ने जाते थे, मिड डे मील स्कीम या तो बंद हो गई या प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पा रही है, जिसकी वजह से बच्चों के अंदर हंगर और माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम आपको कोविड नाइन्टीन के बाद खासकर ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसी चीज़ को लेकर एनालिसिस किया जा रहा है। भारत के अंदर मिड डे मील जो स्कीम है इसके अंदर बताया गया कि लगभग साढ़े चार सौ कैलोरी एनर्जी, इसके अलावा ट्वेल्व ग्राम का मिनिमम प्रोटीन होना चाहिए, इसके अलावा इंक्लूड होने चाहिए एडिक्वेट क्वांटिटी किसकी, माइक्रो न्यूट्रिएंट जैसे आयरन है, फोलिक एसिड है, विटामिन ए है, इस तरह की चीज़ इसके अंदर इंक्लूड होनी चाहिए। 2006 में जब मिड डे मील स्कीम को रोल आउट किया गया था तब ये गाइडलाइंस के अंदर ये बताया गया। ये इंपॉर्टेंट है, खासकर उस कैटेगरी में बहुत सारे बच्चे आज भी भूखे स्कूल में चले जाते हैं क्योंकि उनके पास नहीं है खाने के लिए प्रॉपरली फूड नहीं है या न्यूट्रिशनल सोर्स नहीं है, तो ये एक इम्पोर्टेंट न्यूट्रिशनल सोर्स था। लेकिन इसमें क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारे स्कूल बंद हुए और अभी भी बहुत सारे स्कूल या तो इस जो ओपन हुए हैं इस स्कीम को प्रॉपरली इम्प्लीमेंट करने में ही स्ट्रगल कर रहे हैं। इसी चीज़ को लेकर यहाँ पर ये पूरी की पूरी स्टडी करी गई है। यहाँ पर बताया गया कि लगभग 116 मिलियन चिल्ड्रन जो है ये हंग्री चिल्ड्रन के अंदर आते हैं और इसमें से बड़े ही संख्या में भारत के हैं, ठीक। और क्योंकि ये स्कूल, ये जो प्रोग्राम है मिड डे मील स्कीम, दुनिया का सबसे बड़ा स्कूल के बच्चों को जो भोजन प्रोवाइड करने का प्रोग्राम है, दुनिया का सबसे बड़े प्रोग्राम में से एक है, फ्लैगशिप रिपोर्ट जो इंडिकेट करती है। लेकिन state of food security and nutrition in world 2020 twenty के अंदर ये बताया गया कि दुनिया में 369 मिलियन चिल्ड्रन जो है वो स्कूल बंद होने की वजह से वो कहीं ना कहीं एक तरीके से उनका स्कूलिंग छूट रही है, स्कूल से ड्रॉप आउट हो रहे हैं या उनको प्रॉपर भोजन नहीं मिल रहा। इसमें बड़ा नंबर भारतीयों का है, राइट। इसके बाद 2020 की ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में बताया गया कि 2020 में ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का जो रैंक है 107 कंट्री में 94 है। अब तो 2021 की भी रिपोर्ट आ चुकी है और हम लोग पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, इन हमारे जो पड़ोसी कंट्री इनसे भी काफ़ी पीछे नज़र आते हैं। जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है ये चार इसके इंडिकेटर होते हैं। जैसे यहाँ पर ये बताया गया सबसे पहले under nutrition in the population, ये यानी जो न्यूट्रिशन होना चाहिए उससे काफ़ी कम न्यूट्रिशन होना, इसके इम्पैक्ट क्या होते हैं, वेस्टिंग हो जाती है, लो वेट फॉर हाइट यानी हाइट के कंपेयर में एक बच्चे का वेट इंप्रूवमेंट नहीं होता, स्टनिंग मतलब एज के कंपेयर में उसकी हाइट इंप्रूव नहीं होती, और मॉर्टेलिटी यानी पाँच साल से पहले ही उसकी मृत्यु हो जाती है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये इंडिकेट करते हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर। इसके अलावा जीरो हंगर का जो टारगेट है उसको अचीव करना भी डेफिनेटली एक चैलेंज बना हुआ है, क्योंकि ऐसी सिचुएशन के अंदर उसको अचीव करना काफ़ी चैलेंजिंग है। इसके अलावा बहुत सारी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, यूएन, यूनिसेफ है, कोविड नाइन्टीन को, और इसके बाद ये बताया गया कि क्योंकि इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा ये साउंड नहीं होते या इकोनॉमिकली जो इतनी साउंड नहीं होते उनके लिए बहुत चैलेंजिंग है, क्योंकि ये क्या करते हैं चाइल्ड लेबर के अंदर अपने बच्चों को इन्वॉल्व करते हैं क्योंकि सोर्स नहीं है। इसके अलावा सोशल सिक्योरिटी को लेकर इश्यूज रहते हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में बहुत सारे बच्चे स्कूल री और रीओपन होंगे, उस कॉन्टेक्स्ट में शायद वो स्कूल में ना आ पाए, ये एक बड़ा कंसर्न है। इसके बाद यहाँ पर ये बताया गया कि मिड डे मील स्कीम का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है और ये एक मेजर सोर्स है न्यूट्रिशन फॉर चिल्ड्रन में, लेकिन क्योंकि अभी भी बड़ी संख्या में कुछ स्कूल जो है इसको या कुछ स्टेट इसको इम्प्लीमेंट करने में स्ट्रगल कर रहे हैं। कुछ स्टेट ने इम्प्रूवमेंट किया, जैसे तमिलनाडु और पुडुचेरी ने इनोवेशन किया है कि मिड डे मील स्कीम के अंदर न्यूट्रिशन मील प्रोग्राम के अंदर इम्प्रूवमेंट करेंगे। इसके बाद एक अल्टरनेट आता है कि ड्राई राशन जो है वो प्रोवाइड किया जाए, लेकिन उसमें भी कहीं ना कहीं इश्यूज क्रिएट होते हैं कि इस तरह की चीज़ों को इम्प्लीमेंटेशन करने में। Even food corporation of India ने डेटा प्रोवाइड किया कि भाई स्कूल जो स्टेट को तरीके से भोज तरीके से जो अनाज है, गेहूं है या जो भी इसके अंदर आप देखेंगे ग्रेन्स हैं, उसको ऑफ टेक करना होता है, राज्यों को लेना होता है, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, उसको इम्प्लीमेंटेशन करने में दिक्कत आ रही। जैसे बिहार में यहाँ पर बताया गया कि अप्रैल मई 2019 में या इसी कॉन्टेक्स्ट में 2020 के अंदर जो डेटा होना चाहिए था, ऑफटेक करना चाहिए था गेहूं का, वो नहीं किया। तो ये बड़ी प्रॉब्लम है। तो ज़रूरत ये इस चीज़ को लेकर है कि मिड डे मील स्कीम में जो इश्यूज़ क्रिएट हो रहे हैं उसको सॉर्ट आउट किया जाए। न्यूट्रिशन के का इंपॉर्टेंट सोर्स है, अगर ये नहीं होगा तो ये न्यूट्रिशन को थ्रेट क्रिएट करेगा, फूड सिक्योरिटी को थ्रेट करेगा। ये प्रायोरिटी के अंदर होने चाहिए और इनोवेटिव स्ट्रेटजीज़ को फॉलो करना चाहिए ताकि हम लोग आत्मनिर्भर पोषण, आत्मनिर्भर भारत, उन चीज़ों को कहीं ना कहीं इंक्लूड करें। इनोवेटिव अप्रोचेज क्या हो सकती है कि आप लोकल फार्मर्स के साथ कनेक्ट करिए, जिससे उनकी इनकम को भी बढ़ावा मिले और बच्चों को न्यूट्रिशनल फैसिलिटीज़ मिले, एक तरीके से फार्मर्स की इकोनॉमिकली उनको इम्प्रूवमेंट मिले और दूसरा कॉस्ट भी मिनिमम हो, जैसे यहाँ पर आप ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वो सारी चीज़ें कम हो जाएगी, सरकार को भी इसका बेनिफिट होगा। वेजिटेबल और फ्रूट्स इसके अंदर ऐड करें ताकि न्यूट्रिशनल सपोर्ट जो है उसके अंदर इम्प्रूवमेंट किया जा सके, तो ये इंपॉर्टेंट है। और सोशल प्रोग्राम जो होते हैं, सोशल प्रोटेक्शन प्रोग्राम, उसके लिए इफेक्टिव डिलीवरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर मिलियंस ऑफ चिल्ड्रन जब न्यूट्रिशन उनको डिलीवर नहीं किया जाता तो बहुत सारी प्रॉब्लम में वो या हेल्थ को लेकर काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ क्रिएट होते हैं। आप लोगों के लिए दूसरा सवाल है, दूसरा सवाल ये है कि अभी हमने बात करी ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में। आप लोगों के लिए दो क्वेश्चन है। पहला, ग्लोबल हंगर इंडेक्स का जो रिपोर्ट है ये बेसिकली रिलीज़ कौन करता है, यानी रिलीजिंग एजेंसी कौन सी है। और सेकंड क्वेश्चन ये है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर 2021 में भारत की रैंकिंग क्या थी। अभी हमने पढ़ी 2020 वाली, 2021 में क्या रैंकिंग है, ये आप नीचे कमेंट करेंगे, ठीक है।
इसके बाद बात करेंगे चाइना के फॉरेन मिनिस्टर जो इंडिया के अंदर आएंगे और ये हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र इनसे बातचीत करेंगे। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर साहब से बातचीत होगी कि नहीं होगी इसको लेकर अभी डिस्कशन हो रहा है बातचीत के बारे में कि इसका क्या प्रोसीजर होगा। लेकिन इस विजिट के अंदर एलएसी रेजोल्यूशन को लेकर हो, यूक्रेन क्राइसिस को लेकर हो, इन सब चीज़ों को लेकर डिस्कशन किया जाएगा। ये पूरे के पूरे इश्यूज़ को लेकर बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट विजिट की, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी ये पहली बार दो साल के बाद भारत के अंदर आएंगे। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अप्रैल 2020 में जब पीएलए यानी पीपल लिबरेशन आर्मी ने ट्रांसएग्रेशन पर्टिकुलर एरिया के अंदर किया था, तब इश्यूज ये थे कि क्या भारत इसको कंटिन्यू करेगा नहीं करेगा। भारत ने बोला था कि जब तक प्रॉपरली सॉर्ट आउट नहीं होगा तब बातचीत नहीं होगी। दोनों में थोड़ा डिफरेंस है। इसके बाद यहाँ पर यूक्रेन से लेकर एलएसी तक और ब्रिक्स प्रोसेस के बारे में भी डिस्कशन किया जाए क्योंकि भारत और चाइना दोनों ब्रिक्स का पार्ट है। देखो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। चाइना ये बोल रहा है कि भाई आ, किसी भी कंट्री के रिलेशनशिप को लेकर जो बाउंड्री डिस्प्यूट है ये सिर्फ एक पार्ट है। भारत ये बोल रहा है कि जब तक ये सॉर्ट आउट नहीं होगा ट्रेड या एक तरीके से स्मूथ या पॉलिटिकल रिलेशन है उसमें स्मूथ प्रोसेस नहीं होगा। तो दोनों में थोड़ा डिफरेंस है। रिसेंटली रिमार्क्स जो कश्मीर को लेकर चाइना के फॉरेन मिनिस्ट्री ने जो एक रिमार्क्स दिया था कि हम लोग अपने जो अभी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन की मीटिंग हुई थी उसमें बताया था कि हम अपने इस्लामिक फ्रेंड्स के साथ हैं और चाइना जो है इसके साथ एक उम्मीद उनके साथ ही स्टैंड करता है। भारत ने कहा था कि भाई पहली बात तो ये है कि आप इस इस तरह की चीज़ों को भारत के पर्सपेक्टिव में कोई रेफरेंस को हम इंडिकेट नहीं करते और कोई भी कंट्री भारत के इंटरनल मैटर्स में या हमारी इंटीग्रिटी और सोवरेनिटी को चैलेंज करेगी उस तरह की चीज़ें एक्सेप्ट नहीं की जाएंगी। लेकिन इन पूरे कॉन्टेक्स्ट में क्या भारत और चाइना के रिलेशन नॉर्मल हो रहे हैं इसको लेकर एक डिबेट आपको देखने को मिलेगी। और इस एजेंडा के अंदर इंपॉर्टेंट है कि जो बॉर्डर पर बहुत सारे एरियाज़ के अंदर अभी भी डिस्प्यूट है, खासकर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, उसको सॉर्ट आउट करने के लिए क्या मिनिस्ट्रियल लेवल की बातचीत आने वाले टाइम में शुरू होगी, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ पर क्योंकि ब्रिक्स की मीटिंग होने वाली है जिसमें Brazil, Russia, India, China, South Africa है, इसके लिए भी प्राइम मिनिस्टर को इनविटेशन भेजा जाएगा। और ब्रिक्स समिट क्योंकि चाइना में होल्ड होगी तो इसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आ, मीटिंग के अंदर कंसिडरेशन किया जा रहा है। इसके अलावा इस पेज पर एक बात इंफॉर्मेशन आई, अभी वेस्ट बंगाल के अंदर बड़ी संख्या में हिंसा हुई या वायलेंस हुई। हालांकि पहली बार नहीं है वेस्ट बंगाल में, पहले भी इस तरह की पॉलिटिकल वायलेंस देखने को मिलती है। लेकिन इन सब के बीच में एक आर्टिकल न्यूज़ में आया है, आर्टिकल थ्री डबल फाइव, ठीक है, किसने क्या बोला वो इंपॉर्टेंट नहीं, इस आर्टिकल का थोड़ा मतलब समझ लेते हैं। भारत के संविधान में आर्टिकल थ्री फाइव फाइव का मतलब होता है कि केंद्र सरकार की ड्यूटी है कि राज्यों को प्रोटेक्ट करे एक्सटर्नल एग्रेशन और इंटरनल डिस्टर्बेशन, डिस्टर्बेंस क्रिएट होने की वजह से, और इसी के बारे में बताया गया। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एडिट आर्टिकल है, क्योंकि इसके बाद आप देखेंगे provision in case of failure of constitutional machinery in state, जो राज्य के अंदर प्रेसिडेंट रूल लगता है इनके अंदर ये आर्टिकल्स के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होते हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर लीडर ऑफ ऑपोजिशन जो लोकसभा के अंदर उन्होंने ये क्वेश्चन रेज किया कि आर्टिकल 355 लगाया जाए कहाँ पर, वेस्ट बंगाल के अंदर, ठीक। इसके बाद यहाँ पर डेट वही जो चाइना का प्लेन क्रैश हुआ उसके बारे में क्या एक, एक तरीके से डिजिटल डेटा को लेकर एक क्वेश्चन एंड आंसर है। इस तरह की चीज़ें आप पढ़ सकते हैं सेल्फ स्टडी से, कोई पर्टिकुलर नहीं है। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर 14 पर। पेज नंबर 14 पर बहुत इंपॉर्टेंट एक विजिट का के बारे में डिस्कशन किया गया। हमारे फॉरेन सेक्रेटरी साहब अभी यूनाइटेड नेशन के अंदर गए और उन्होंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर डिस्कशन किया। इन्होंने अलाइनमेंट के बारे में बात करी, किसके बीच में, यूनाइटेड नेशन और L A C, L S, L A S, sorry L A C नहीं, L A S. Foreign secretary ने मिडिल ईस्ट में जो पीस प्रोसेस है इसके बारे में डिस्कशन किया और टू स्टेट सॉल्यूशन, ये जो एग्जैक्ट वर्ड आप देख रहे हैं UPSC ने प्रीलिम्स में पूछा था इजराइल और फिलिस्तीन के कन्फ्लिक्ट के बारे में, ये है। टू स्टेट का मतलब है इजराइल और फिलिस्तीन, इनके बारे में, ठीक है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का, क्योंकि इंडिया नॉन परमानेंट मेंबर है, भारत चाहता है कि भाई यूनाइटेड नेशन और लीग ऑफ अरब स्टेटस के बीच में बातचीत हो, डिस्कशन हो, कोऑपरेशन बढ़ाया जाए। दोनों के, भारत के अरब वर्ल्ड के साथ सिविलाइजेशन के रिलेशनशिप रहे हैं और भारत वेलकम करता है हर एक टाइज को जो इस रीजन के अंदर पीस को इंडिकेट करती है। भारत टू स्टेट सॉल्यूशन को एक तरीके से समर्थन करता है इस पूरे रीजन के अंदर कि इसराइल और फिलिस्तीन दोनों कोएग्जिस्ट करें। इसके अलावा क्योंकि यूएई इस टाइम पे प्रेसिडेंट है वहाँ के एक मंथ के लिए सिक्योरिटी काउंसिल में, यूएई और इंडिया के रिलेशन भी बहुत अच्छे हैं। आपको पता होगा यूएई के साथ भी हमारा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर डिस्कशन हो रहा है। दूसरा, यूएई जो है वो वेस्टर्न क्वाड का एक पार्ट है। वेस्टर्न क्वाड मतलब यूएसए, इंडिया, इजराइल और यूएई, राइट। और यूएई वो कंट्री जिन्होंने इसराइल के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन सेटअप करे, बहरीन कंट्री है, यूएई, मोरक्को, बहुत सारी कंट्री जिन्होंने इसराइल के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन को सॉर्ट आउट किया। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे ये बताया कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत का ये मानना है कि इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर वुमेन के वेलफेयर को लेकर, माइनॉरिटीज़ के वेलफेयर को लेकर, इसको लेकर फोकस किया जाना चाहिए। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर अभी तक भारत का जो अगर आप देखेंगे रुख, वो भारत एग्रेशन को, चाहे वो यूक्रेन के कॉन्टेक्स्ट में हो, उसको इंडिकेट नहीं करता, उसमें रशिया को इंडिकेट नहीं करता और जनरली हम लोग वोटिंग से एब्सटेन कर रहे हैं। इसी तरीके से आप देखेंगे भारत में डिप्लोमेटिक सोर्स ये कंफर्म करते हैं कि यूरोप से, यूएस से, वेस्टर्न कंट्रीज़ के जो ऑफिसर भारत के अंदर आ रहे हैं, इनका एक बड़ा रीज़न ये भी है कि ये चाहते हैं कि भारत अपनी पोजीशन को चेंज करे यूनाइटेड नेशन में, और अगर भारत ने अपनी पोजीशन चेंज करी यूनाइटेड नेशन के अंदर उसके क्या इम्पैक्ट होंगे, ये अपने आप में एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके सामने होगा। और भारत अगर अपनी पोजीशन को यहाँ पर चेंज कर लेता है तो इसका मतलब होगा कि इसमें एक बिल्कुल अपना एक तरीके से जो अब तक की बैलेंस की पॉलिसी है वो, अ, कम्प्लीटली चेंज हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर बहुत छोटी-छोटी न्यूज़ आप देखेंगे, जैसे, अ, पोलैंड ने रशिया के जो डिप्लोमेट्स उनको बाहर निकाल दिया है। मैं आपको बिल्कुल समरी टाइप में बता रहा हूँ। इसी तरीके से यहाँ पर बताया गया कि, अ, यूरोप के जो, यूरोप के साथ जो बाहर, अ, रूस के जो रिलेशन है, खासकर ऑयल एंड गैस को लेकर, इन्होंने पुतिन साहब ने बोला है कि यूरोप को कि भाई आपको अगर पेमेंट करनी है तो आप रूबल्स में करिए, क्योंकि, अ, रशिया, यूरोप बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है यहाँ पर फ्यूल के लिए या गैसेस के लिए, तो इस कॉन्टेक्स्ट में इनको एक अल्टरनेट प्रोवाइड किया गया। चाइना ने कहा है कि भाई जी ट्वेंटी से आप यू रशिया को नहीं निकाल सकते। इस बार की जो मीटिंग होगी वो होगी इंडोनेशिया के अंदर, और इंडोनेशिया, अ, के अंदर ये भी उम्मीद है कि रशिया के जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन उसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, ये पॉसिबिलिटी। जी ट्वेंटी मतलब ग्रुप ऑफ ट्वेंटी का बीस कंट्रीज़ का एक पार्ट है जिसमें प्राउडली इंडिया भी उसके अंदर है, और इसके अंदर यहाँ पर आप देखें दुनिया की जो टॉप इकोनॉमीज है वो इंक्लूड होती है। इसके बाद यहाँ पर छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है कि अमेरिकन मैथमेटिशियन सुलिवन ने एक प्राइज़ जीता, एबेल प्राइज़ जिसको बोलते हैं, उनकी वो इन्होंने हासिल किया। बिजनेस सेक्शन में भी पर्टिकुलर कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है जो एग्जाम से डायरेक्ट लिंक हो, छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है ये सारी चीज़ें। और लास्ट में सिर्फ ये वाली बताई गई कि इंडिया में जैसे जैसे, अ, कीमतें बढ़ रही है तो लोग भी अपने अपने हिसाब से एडजस्ट कर रहे हैं। और गोल्ड का इंपोर्ट जो है भारत के अंदर, अ, फाइनेंशियल ईयर 2021 में ये कम हुआ है छः सौ इक्यावन पॉइंट ट्वेंटी फोर टन। अ, टोटल इंपोर्ट में गोल्ड, क्रूड ऑयल, फर्टिलाइज़र इनका बहुत बड़ा रोल है, पल्सेस का भी, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आज के द हिंदू में हमने पढ़ी, डिस्कस करी। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।